आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है refraction through glass slab. Question में क्या बोला है, when a ray of light incident on a glass slab then incident ray and emergent ray are dash to each other. ठीक है, तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ एक नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं। ठीक है, मतलब ये एन, ये हमारे पास इस इंटरफेस के लिए नॉर्मल है, ये हमारे पास दूसरे इंटरफेस के लिए नॉर्मल है। ठीक है, तो देखो हमारे पास जो incident ray है वो है ये आई, और जो emergent ray है वो है ये। ठीक है, इसे I R से रिप्रेजेंट कर देते हैं, रे है ये रे। ठीक है, और इसे emergent ray, समझ गए। अब देखो होता क्या है कि हमारा ये incident ray हुई आई, अब ये रेयरर मीडियम मान लेते हैं, ये डेंसर मीडियम, तो होगा क्या कि रेयरर से डेंसर में जब लाइट जाती है तो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हो जाती है, तो बेंड हुई और ये फिर ऐसे प्रोपोगेट करने लगी। ठीक है, अब यहाँ इस इंटरफेस पे क्या हुआ, ये डेंसर से रेयरर में आई, तो डेंसर से रेयरर में क्या होती है, अवे फ्रॉम नॉर्मल मुड़ती है, तो ये हमारे पास फिर से अवे फ्रॉम नॉर्मल मुड़ गई। और होता क्या है, ये जो आई होता है, incident ray और emergent ray, ये हमेशा पैरेलल होती हैं। ठीक है, अब कैसे, मतलब अब ये माने कैसे कि पैरेलल होती है, तो अगर हम ये इसके इक्वल प्रूफ कर दें तो क्या मान सकते हैं ये पैरेलल है? क्यों? देखो सपोज हमारे पास ये incident ray मुड़ती नहीं, ठीक है, कोई मीडियम मीडिया यहाँ ना प्रेजेंट होता, तो होता क्या, ये कुछ इस तरह से ट्रैवल करके यहाँ से मतलब बाहर निकल जाती है ना, और अगर हम यहाँ नॉर्मल डालें तो ये अगर एंगल इस एंगल के इक्वल आ गया हमारा, मतलब ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल आ गया, तो हम क्या कह सकते हैं कि ये दोनों पैरेलल है, है ना। मतलब ये आपस में तो नहीं समझे, देखो जैसे ये हमारा इसके इक्वल आ जाएगा तो क्या होगा, ये और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है। ठीक है, सिमिलरली ये और ये पूरा एंगल अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, और ये और ये फिर से वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो इनडायरेक्टली हम कह सकते हैं कि ये वाला एंगल अगर इसके इक्वल आ जाए तो ये दोनों रे पैरेलल हो जाएँगी। ठीक है, और एक तरह से हमारा मतलब क्या होना चाहिए, ये एंगल इसके इक्वल आ जाए, है ना।
तो स्टार्ट करते हैं। सपोज हम अगर यहाँ इस इंटरफेस पे यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाएं तो इसको हम आसानी के लिए मान लेते हैं ये एयर है और ये कोई मीडियम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसका एन है, ठीक है। तो यहाँ हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगी, Snell's law one into sine of I is equal to N into sine of R, ठीक है। ये वाला जो एंगल है हमारा आर है सपोज, और ये एंगल आई है, तो यहाँ से हमारा जो एन आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, sine of I upon sine of R, ठीक है। अब इस इंटरफेस पे फिर से स्नेल्स लॉ लगाते हैं, तो ये वाला जो हमारा एक्चुअल में एंगल है ये क्या है, आर के इक्वल है, है ना, क्योंकि यहाँ आर और आर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गई, ये पैरेलल लाइन और ये एक ट्रांसवर्स लाइन है ना, ये वाली लाइन ट्रांसवर्स लाइन, ठीक है। और सपोज इस एंग, मतलब इस एंगल को हम ई बोल देते हैं, हमने मान लिया अभी ये आई और ई इक्वल नहीं है तो इसलिए हमने इसको ई बोल दिया। अब यहाँ इस इंटरफेस पे अगर हम स्नेल्स लॉ लगाएं, इसे फर्स्ट इक्वेशन बोल देते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगी, n into sine of R, समझ गए ना, यहाँ फर्स्ट मीडिया और एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या है हमारा आर इज इक्वल टू, अब रेयर मीडियम में चली गई तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन हो गया, और हमारा जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है वो क्या है, साइन ऑफ ई, ठीक है। तो यहाँ से अगर एन की वैल्यू हम ऊपर से पुट कर दें तो एन क्या है, sine I upon sine of R into sine of R is equal to sine of E. Sine R से आर कैंसिल हुआ, हमारे पास क्या आ गया, sine I is equal to sine E, मतलब हम ये कह सकते हैं I is equal to E. तो ये जो है ई वो हमारा इसके इक्वल आ गया है ना, और आई जो है वो इसके इक्वल है, है ना। हमने अभी करा था वर्टिकली अपोजिट एंगल, फिर यहाँ अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, फिर वर्टिकली अपोजिट एंगल, है ना। तो आई हमारा ई के इक्वल है और ये इसके इक्वल है, तो ये आपस में क्योंकि इक्वल है तो इसलिए हम कह सकते हैं ये वाली रे और ये वाली रे पैरेलल होंगी। मतलब हम कह सकते हैं कि इंसिडेंट रे के ये पैरेलल होगी। पैरेलल का मतलब क्या होता है कि इसे कितना भी एक्सटेंड कर लें तो ये आपस में नहीं मिलेंगी, समझ गए ना। तो वही है कि आई को हम हम अगर आगे कितना भी एक्सटेंड कर लें या इमर्जेंट रे को पीछे कितना भी एक्सटेंड कर लें, ये हमेशा पैरेलल ही रहेंगी। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन टू, ठीक है। Thank you guys for watching this video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।